है तो यह कि जल्याना का बस स्टेंड दोगने है कि यह जो किया के ज़्यादा नहीं रूखती है ज्यादा नहीं रूखती द्यस्में रुखती है यह सेलाना का बस स्ट्रेट है सेलाना से अब कल्यान के लिए सुबद जा रहा है दर्सन करने यह बस है अंबर के नाए यह सेलाना की रोड है यह देखे हाँ अब बस टे को बसाओे है यह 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 को बसे बसाओे है यह यह द्याँ है यह स्ट्रेट मौट अब हो यह सिर्ट यह से बसे बसे जै गुरू रभीदास दोस्तों आप सब का मेरे चेलर ट्रेवलिंग इनाल भारत पर स्वागत है आज अब आए हैं कल्यान के दारिस बर जो आप अगर आते हैं यहां पर तो पहले आप रतलाम आए रतलाम के बाद सेलाना आए और सेलाना से कोई 2-3 किलो मिटर दूर है यह कल्यान के दारिस बर तो मैं दर्सन करता हूँ और आपको भी दर्सन कराता हूँ आईए जै बहा काल ये में गेट है, कल्यांड केदा रिष्वर जाने के लिए आप देख सकते हैं इह देखें ये गेट है यहां से अब हम चलते हैं लेकिन इसके पहले मैं आपको बाँर की सुन्दर्था दिखाता हूँ देखें आप ये पहाड़ी छेतर है ये भी इसकी सुंदर्ता देखें आप ये रोड़ गया है और ये पहाड़ देखें आप ये इस तरीके से ये रस्ता आता है और ये रास्ता गया है देखें आप सुंदर्ता देखें यहां की देखते ही बनती है ये देखें आए दर्सन क यहां के बहुत अच्छे अच्छे वीवी दिखा हुआ मैं आपको यह रास्ता है और देखें जैसे ही आप जाते हैं तो आपको गेट के एकदम अंदर पहले हनुमान जी का मंदिल में देखें यह रास्ता गया है कल्यान के दारिस्पर महादेव के लिए मंदिल जाने का कुछ ऐसा रास्ता है अधी हमको नीचे उतरना पड़ेगा यह पहाड़ी पे से देखें यहीं से आपको जहरना दिखा रहा हूं है जहरना देखें वह चारों तरफ हर्याली हर्याली है देखें आप देख सकते हैं वह यह रास्ता है कुछ इस प्रकार का वह आप जहरना बेते हुए भी देख सकते हैं यह नदी है यह देखें कुछ स्रद्धल उगण कर देखें आते हूए कर देखें यह रद्धल उगन जाते हूए भी देख रहे है आपको यहां से कुछ यात्री आते हूए दर्शन करके ने की है यह देखें आप मै जारह कितना हसीन है इस बारिस का मोसम है बारिस हुई है तो पूरे पहाड़ों पर गिरिनरी गिरिनरी हो चुकी है और देख सकते हैं जहरना भी दिखाता हूं आपको यह देखें आई गया है हम कुछ नजदीग अब यह देख सकते हैं यह का द्रस देखें आप पहाड़ों के बीश में और और नीचे पहाड़ी के नीचे यह देखें यहाँ पर कुछ आप गुट्टे उट्टे की दुगाने लगी हैं कुछ नास्ता भी कर सकते हैं कुछ परसाग की दुगाने हैं यह देखें इस तरीके से यह देखें यह दुगाने भी हैं आप देख सकते हैं और वेटा मेरो क्या वो गेट से दे दिया उन्होंने आर बिल पत्र यह बच्ची ने देदी देख सकते हैं देखें आप जर्ना देखें वाँ इतना बढ़िया तरीके से जर्ना बेरा है यह देखें कुछ बच्चे रत्लाम से आलोट से आये हुए हैं यह भी कल्यान की दर्शवर महादेव के दर्सन करने आये हैं पड़ाई करते हैं यहां पर रत्लाम में यह लोग आप हम कल्यान के दर्शवर आये हैं और यहां आये तो और भी काफी दर्सना स्रद्धालूगन आये हैं तो यह मेरे साहब ने तीन बच्चे खड़े हैं थोड़ा जरा में इन से पूछूंगा आप अपना नाम बता दीजिए जो भी बोलना चाहिए भी आलोट से हैं अप ढ़र आप भी आलोट सेहे हैं पढ़ाई कहा पर कर रहा है या बहुत बढ़ी है तो यह तो मालूम ही होगा आपको यहां के बारे में पहले भी आया आप दर्सन कर आज़े बहुतड़ बढ़ी हो ट्रब्द प्रसनल के लिए बहुत बढ़िया ठीक बाई बोले आप लाइक करें सब्सक्राइब करें लाइक करो में कि अधिन कि यह आप देखें कितना बढ़िया सुंदर जर्णा है और यह कुंड है कल्यान के दासर महादियों में कि देख सकते हैं आप सीन देखें साब ये फारी के उपर से पानी आ रहा है और इस कुंड में जाता है यहांपर, ये कुंड के अंदर रिखें अब हम चलते हैं फारी के अंदर बिल्कुल गुफा में बहले बाबा के दर्सन करते हैं, कर्ल्याण के दर्षबर महाद्यों के कि देखें काफी लोग नीचे भी खड़े हैं और यह पाणि यदा है है कि एक ज़र्णा वहाँ पर भी है कि यह और भी दर्सक्गण ऐने देखें अअ यह स्रद्धा लुकन करता है इसका राफ्ता है यह पूरी पहाड़ी के नीशे गुफा में है यह मंदिर करे देख सकते हैं आप यह मंदिर है पूरी गुफा में है यह पहाड़ी के देखें आप किस प्रकार से यह देखें यह प्राकरतिक नजारा है यह देख सकते हैं आप यहां का गुफा का यह हम बिलकुल यह गुफा के यह देखें आप यह गुफा के एक दब नीक से ही हैं अपर आज हम सेलाना आए सेला में सेलाना के अंदर कल्यांड केदासवर महादेव हैं जो प्राचीन है और बहुत ही कुछ तूरत हैं यहां मैंने दर्सन करें हैं यह हैं आपके देखें यहां पर मंदीर में पंडीजी बेठे हैं मैं पंडीजी से यह पूछना चाहूँगा यहां की महाता के बारे में और यह कप से हैं यह शीवलिंग यह बताएं पंडीजी पहले आप अपना नाम बताएं मेरा नाम रादेशाम द्रिवेदी है जी हमारे बंसत से पुर्वा से चला रहा है 200 वर सोते पूजन हो रही है जी तैसिल में नाम है कलेक्टोरेट के अंदर का मंदीर है यह मंदीर असीव राचीन है यह नेचुरल है इसीने खोद के नहीं बनाया नदी बनी पहार बना मेरा नाम से प्रसित्ता है यह अपनी सभी वक्तों की मनों कामना पूर्ण करते हैं यह शाओन और भादवे में बहुत ज्यादा भीड़ रहती है अति प्राचीन है नेचुरल है यह आपके सामने जो भी है यह आप बताईए वीडियो यह कब से विसे थोड़ा सा एक अंता नुझार नेनर प्राचीन थेखने में प्राचीन में अच्छा ठीक में खुखन आ पूनी से वाला जोव कि एडियो जा रहे हैं ने फिव्यर केह अहिक सामने है प्रृद इस साइड में गुफ़ा था छी करे पन्डि जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका यह देखे हैं आप पिर यह देखें के और यह देखें और यह गूफा जारी ने बताया है यहां पर उंको भी पता नहीं यह गूफा जारी यह जो देख रहे हैं आप यह एक गुफा जारी है कहां जारी है पता नहीं है लेकिन अंदर भी दर्शन करने लाइख है यह देख सकते हैं आप यह देखें आप यह देखें पहाड़ी से पानी टपकता हुआ यह देखें यह मंदिर है रद्धा लुगण आते हुए कल यहां कि दस वर महादेव मंदिर में देख सकते हैं आप कि दिल्द हा करान पाम वेसे पेाश हुआ है यह दाजिए सकते हैं यह देखें हैं चलतम सकते ही खता으र कोιοобрास के त theorतों विले की यह देखें हैं। यह दो देखें हैं पहा है को पहा है उतक लिएंविग हो बङ़ घखें हैं हैं अप्रकृतिक के नजारे हैं देखें आप कुन्ड देखें और ये पाड़ी पर से जर्मा बेडते हुए देखें आप और वह गुफा में कल्यांड केदा सब अहां देख सकते हैं प्रेड़ों। पर देखें और भी सुर्द दलुगने यहां पर आप मंदिर में के जलने के नीचे आप देख सकते हैं याप अपागा आए new मत do करी ऐ talked अागा this village अभर जो जो समया है पहागा दूदर्व learnt औरजसा कर दूदर मुदा कर दो कर दो कर दोदर कर together ररफो टो रपते हैंगी करें देखे, आप रास्ता मेरे पीछे देने पर डंडी है, जरा सही रास्ता है, हाँ वो ही तो हाँ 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 चलगे हाँ, चलगे, पाड़ी पे चलगे, देख्याँ मेरे पीछे देखें आप कहां से चड़के आया हूँ दिखाओं मैं आपको यह देखें इतनी इतनी नीचे से यह देखें वहां से चड़के आया हूँ इस देखें आपके लिए वीडियो बनाने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें देखें आपके लिए वीडियो बनाने के लिए कहां कहां जा रहा हूँ और भी दूर दूर ओर जाओं हो जगे बस आपसे निवे देने सबसे लाइक जरूर करें और सेयर करें पीछे करना जा रहा देखें आप कितना बड़िया हसीन है कुछ स्रद्दालूगण नीचे भी गए है नदी में जिदर से मैं आया हूँ और एक जरूर वो भी देखें आप बिल्कुल दूज जेसा बेरा है सब प्राकरतिक जरूर ने हैं ये ये सब पहाड़ फे से पानी आता है बरसात का पानी भी हाया है नदियों में तो भरा हुआ है देख सकते हैं आप काफी सुद्दालूगणे है वो जहरना देखें है ये देखें एक जहरना इदर भी देखें आप ये देखें बक्रियां पानी पी रही है ये जहरना देखें बक्रियां पानी पी रही है और आप देखें जहरना देखें कितना मस्त आ रहा है ये नदी है पीछे नदी में से पानी ऐसा गिर रहा है ऐसा ये पूरा जहरना बन रहा है और नीचे नदी में जा रहा है एक जहरना उदर से ओभी पहाड़ों पेसा रहा है पानी ये देख सकते हैं आप। कितना सुन्दर है? अती सुन्दर। इप्रकृतिक का नजारा य। यह से असंभावु है इस टाइप से नजारा यह देखें शॉक का रुप्छा रुख रुख जा रूड़ु यह बकरी नी मान रही है औरी आरही और रूख यह रोग्य दॉ package डाले मैं लेने बिस्किट खिला दिया हा लेकिए आप देखें साथ प्रक्रतिका नजारा देखें और देखें आप इसे नजारा देखें गजारा देखें आप और दर्सक गणाये हैं, देख सकते हैं आप इनको, देखें आप मेरे पीछे देखें, ये नदी गई है, पुरा पहाड़ी इलाका है, यहां भूले बावा विराजमान है, कल्यान के दारिश्वर महादेव के नाम से हैं, देख सकते हैं आप, अच्छा दार्सनिक इस्थान है, और एक पिकनिक स्पॉट भी मनाते हैं लोग, पिकनिक स्पॉट भी है यह, यह रास्ता गया है, यह देखें, काफी लोग नीचे से, मैं भी नीचे से ही आया हूँ, यह देखें, हम पूरा देखें वहां से वहां तक ईए रास्ता है अभी हम पाड़ी के उपर हैं मैं पाड़ी के ऊपर हूं अभी एदेखें यह देख सकते हैं रास्ता देखें वहां से नीचे उतरने का रास्ता है वह जो सीड़ियां दिख रही ना आप वहां से नीचे उतर के गुफा में जा सकते हैं वह ले बाबा के दरसन कर सकते हैं और फिर इदर घूमके आके इदर आएंगे आप साइड में इस साइड में तो दो जरने ओर मिलेंगे आपको जो मैंने अभी आपको दिखा चुक देखें काफी सुरत धालुगण आये हैं यह देख सकते हैं, माप्रकरती का नजारा देखें, कितना सुन्दर है, अती सुन्दर द्रस से, देख सकते हैं, यह देखें, यह जो पानी जा रहा है, यही जरने के रूप में बेहरा है नीचे, यह यहां से, यह वाला है यह जो जल है यही जर्ने के रूप में भेरा है नीचे जो आपको मेना जर्ना दिखाया था कल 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 पानी की आवास सुन सकते हैं अब देखें अब देखें अब देख सकते हैं कर देखें जर्ने के रूप में भेरा है यह जो दर्सन कर लिए भोले बाबा के के दारेश्वर महादेव के और अब जर्ने आपको भी दिखा दिखा दिये हैं अब हम आ गए उपर यह देखें हैं फिर देख सकते हैं यहां से जर्ना दिख रहा होगा आपको यह देखें वापीस उपर आ गए हैं अभी लेकिन अभी और उपर जाना है वो जो दिख रहा है वो पहाड़ी के उपर जाना आगी हमको अभी तो गुफा में से आ गए हैं निकल के दर्सन करके के दारेश्वर महादेव के यह देखें वापीस देखें वो जो उपर दिख रहा है आपको नजा रहा है वहाँ तक जाना अभी चल के पेदल यह देख सकते हैं यह गेट है में गेट और यह रास्ता है सिमेंटेट रोड है और यह पार्किंग की विवस्ता भी कर रही है फिर्शासन ने क्योंकि क्लेक्टर विवहक क्यादी नहीं है यह बंदिय यह देखें हैं यह देखें मैं नीचे से उपर आ चुका हूं अभी थोड़ा और रास्ता बांकी है लेकिन देखें आप उपर से इस तरीके से दिखता है और आपको में गेट से नीचे तक कम सकाम एक किलोमेटर पेदल चलना पड़ेगा पेदल चल के आप कल्यान के दासवर महादेव के दर्सन कर सकत इसी टाइप से एक जन्णा और इधर है यह गुफा के नीचे यह जो आपको फैंसिंग दिख रही होगी जन्डे अंडे दिख रहे है इससे नीचे उतर के जाना है नीचे उतर के जाना है यह जो दिख रहे हैं आपको जन्डे और यह पारकिंग है सीडियों से रस्ता है व कि यह रास्ता है थक्रीबन में उपर आये चुका हूं कि अच्छे गरना जा रहा देखेंगा इस विलाग को अब यहीं एंड करते हैं मिलते हैं आपसे नेक्स विलाग में तब तक के लिए बाई सेर करें सब्सक्राइब करें और लाइक जरूर करें थैंक यू